हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज की इस वीडियो में जो है मैं आप सभी को ये बताने वाला हूँ कि लैपटॉप लेने से पहले आपको लैपटॉप में क्या-क्या चीज़ें देखनी चाहिए, क्या-क्या चीज़ें पता होना चाहिए जिससे आप एक अच्छा सा लैपटॉप सेलेक्ट कर पाएँ। तो आज की इस वीडियो में जो है मैं आप सभी को इसी के बारे में पूरी जानकारी दूंगा। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, कुछ भी कहना हो तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। चैनल अच्छा लगे तो चैनल को जो है आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
लैपटॉप लेने से पहले सबसे पहले आपको चेक करना चाहिए कि लैपटॉप में कौन सा प्रोसेसर लगा है। तो सबसे पहले जो हम प्रोसेसर के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों, एक तो इंटेल कंपनी है और एक है भैया ए एम डी राइजन। अब ये दो कंपनियों के जो प्रोसेसर है ना, हमको लैपटॉप में देखने को मिलते हैं। तो सबसे पहले जो है हम इंटेल के बारे में बात करते हैं। यहाँ पे इनके पावर के अनुसार यानी कि इनकी क्षमता के अनुसार प्रोसेसर को बांटा गया है, जैसे कि core I three, I five, I seven, I nine. अब I three से ज़्यादा पावरफुल है आई फाइव, इससे ज़्यादा पावरफुल है आई सेवन, फिर इससे ज़्यादा पावरफुल है I nine. उसी प्रकार से जो है यहाँ पे ए एम डी राइजन में भी जो देखने को मिलता है Ryzen three, Ryzen five, Ryzen seven, Ryzen nine. अब इंटेल और राइजन में अंतर क्या है दोस्तों? इंटेल के प्रोसेसर जिस लैपटॉप में लगे होंगे ना, उन लैपटॉप की कीमत जो है ज़्यादा होती है। वहीं जहाँ पे ए एम डी राइजन के प्रोसेसर जिस लैपटॉप में लगे होंगे उस लैपटॉप की कीमत जो थोड़ी सा कम रहती है। राइजन के प्रोसेसर की कार्य क्षमता थोड़ी कम रहती है और इंटेल के प्रोसेसर की कार्य क्षमता यानी कि ताकत ज़्यादा होती है। तो उसी प्रकार से ज़्यादा पैसा देंगे तो इंटेल के प्रोसेसर जो है आपके लैपटॉप में देखने को मिलेंगे, और कम पैसा में अगर आप लैपटॉप ख़रीद रहे हैं तो उस सिचुएशन में जो है राइजन के प्रोसेसर आपके लैपटॉप में देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहले जो है आपको इसी चीज़ को चेक करना रहता है कि आपके प्रोसेसर में कौन सा कोर लगा है, I three लगा है कि आई फाइव लगा है कि आई सेवन लगा है कि I nine लगा है। तो सबसे पहले जो है आपको लैपटॉप में इस चीज़ को चेक करना चाहिए। दोस्तों, दूसरी चीज़ जो है प्रोसेसर में आपको ये भी देखना चाहिए कि वो प्रोसेसर कौन से जनरेशन का है। अब जनरेशन क्या होता है दोस्तों? कोर आई फाइव का अगर टेंथ जनरेशन का प्रोसेसर अगर आपके लैपटॉप में लगा होगा तो वो कम पावरफुल होगा। अगर आपके लैपटॉप में core i five eleven generation का प्रोसेसर लगा होगा तो उससे ज़्यादा पावरफुल होगा। अभी जो लेटेस्ट में चल रहा है core i five twelfth generation के प्रोसेसर जो है आ चुके हैं। तो ये प्रोसेसर जो है लेटेस्ट हैं, यानी कि एकदम नए हैं, नया जनरेशन जो है ट्वेल्थ जनरेशन है। अब इससे ज़्यादा पावरफुल कोर आई फाइव के तेरहवें जनरेशन के जो प्रोसेसर होंगे ना, वो पावरफुल होंगे ट्वेल्थ जनरेशन से ज़्यादा पावरफुल। तो यहाँ पे भी जो है आपको जनरेशन भी जो है देखना चाहिए। तो इन दो चीज़ों को ध्यान में रखकर जो है आप अपने लैपटॉप का प्रोसेसर जो है सेलेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों, दूसरी चीज़ के बारे में हम बात करते हैं। दूसरा चीज़ है ग्राफिक। आपको जो है चेक करना है कि आपके लैपटॉप में जो है ग्राफिक लगा है कि नहीं लगा है। दोस्तों, दो प्रकार के ग्राफिक होते हैं, एक होता है इंटीग्रेटेड और एक होता है डेडिकेटेड। जो हमारे लैपटॉप के प्रोसेसर के अंदर लगा रहता है उसको जो है हम बोलते हैं इंटीग्रेटेड ग्राफिक। अब यहाँ पे जो आप देख सकते हैं कि इस लैपटॉप में जो है इंटीग्रेटेड ग्राफिक लगा हुआ है। और दोस्तों एक होता है डेडिकेटेड। तो अगर आप अपने लैपटॉप से वीडियो एडिटिंग करना चाहते हैं या गेमिंग करना चाहते हैं तो ऐसे सिचुएशन में जो है आपको चेक करना है कि आपके लैपटॉप में जो है एक डेडिकेटेड ग्राफिक लगा हो। डेडिकेटेड ग्राफिक जो है आपके लैपटॉप के मदरबोर्ड में लगता है। तो इस बात को जो है ध्यान में रखकर आप अपना लैपटॉप सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप अपने लैपटॉप से वीडियो एडिटिंग या गेमिंग नहीं करने वाले हैं तो आप डेडिकेटेड ग्राफिक कार्ड न भी लगा रहेगा तो आप अपने लैपटॉप को खरीद सकते हैं। अगर आप वीडियो एडिटिंग और गेमिंग के लिए जो है लैपटॉप खरीद रहे हैं तो आपको चेक करना है कि आपके लैपटॉप में जो है एक डेडिकेटेड ग्राफिक लगा हो। तो इस बात को जो है ध्यान में रखकर आप अपना लैपटॉप सेलेक्ट कर सकते हैं। अब हम बात करने वाले हैं तीसरी चीज़ के बारे में। तीसरी चीज़ है भैया एसएसडी। आपको जो है यहाँ पे चेक करना है कि इस लैपटॉप में जो है एसएसडी लगी है कि नहीं लगी है। कितने लैपटॉप में जो है एचडीडी लगा रहता है। अभी एसएसडी और एचडीडी होता क्या है दोस्तों, ये स्टोरेज होते हैं। जैसे हमारे मोबाइल में मेमोरी लगी रहती है या इंटरनल स्टोरेज होता है, उसी प्रकार से जो है लैपटॉप में एसएसडी और हार्ड ड्राइव डिस्क होता है। जो हार्ड ड्राइव डिस्क होता है उसमें अगर आप कोई भी चीज़ इंस्टॉल करते हैं या कोई भी चीज़ जो है आप इंस्टॉल करके ओपन करते हैं या कोई भी चीज़ ट्रांसफ़र करते हैं तो ऐसे सिचुएशन में जो वो बहुत धीरे धीरे जो है रन करता है, धीरे धीरे जो है आपका लैपटॉप ओपन होगा, बहुत ही धीरे जो है आपका एप्लीकेशन ओपन होगा। और वहीं पे जो है अगर आपके लैपटॉप में एसएसडी लगी है और एसएसडी में जो है कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल है तो उस सिचुएशन में जो है उस एप्लीकेशन को अगर आप ओपन करते हैं या अपने लैपटॉप को ओपन करते हैं तो आपका लैपटॉप जो है बहुत ही फास्ट ओपन होगा, आपका एप्लीकेशन जो है बहुत ही फास्ट ओपन होगा। तो यहाँ पे जो है आपको देखना ये है कि आपके लैपटॉप में जो है एसएसडी लगी हो। इस लैपटॉप में जो है पाँच सौ बारह जी बी की जो है एसएसडी लगी है। अगर यहाँ पे जो है एक हज़ार जी बी की हार्ड ड्राइव डिस्क लगी रहती और दूसरे लैपटॉप में जो है एक सौ बीस जी बी की एस एस डी लगी रहती तो ऐसे सिचुएशन में जो है आपको एक सौ बीस जी बी वाले एस एस डी वाले लैपटॉप को जो है लेना चाहिए। तो आप समझ सकते हैं कि एस एस डी जो है आपके लैपटॉप के लिए कितना ज़रूरी है। तो आपको जो है इस बात को जो है ध्यान में रखना है कि अगर आप एक नया लैपटॉप लेने जा रहे हैं ना तो आप चेक करिएगा कि आपके लैपटॉप में जो है एक एसएसडी लगी हो। तो दोस्तों इस बात को भी जो है ध्यान में रखकर आपको जो है यहाँ पे अपना लैपटॉप सेलेक्ट करना चाहिए। तो दोस्तों अब हम बात करने वाले हैं चौथी चीज़ के बारे में। तो लैपटॉप में लेते समय जो है आपको चौथी चीज़ क्या ध्यान रखना रहता है, तो इसमें जो है आपको ये चेक कर लेना है कि भैया जो आपका लैपटॉप है उसका डिस्प्ले कैसा है। डिस्प्ले में आप क्या-क्या देखेंगे, तो सबसे पहला होता है कि लैपटॉप के डिस्प्ले की साइज़ चेक कर लीजिए कि वो कितने इंच का है। अभी जो है आप देख सकते हैं कि इस लैपटॉप में जो है 15.6 इंच का डिस्प्ले लगा है। अधिकतर लोग जो है 16 इंच का डिस्प्ले वाला जो है लैपटॉप ख़रीदते हैं। दोस्तों एक जो है इससे छोटा वाला जो है डिस्प्ले वाला भी जो है लैपटॉप आता है वो 14 इंच का रहता है। तो आपको ये चेक कर लेना है कि आपका जो लैपटॉप है उसमें जो है कितने इंच का डिस्प्ले है। साथ ही साथ जो है आपको ये भी चेक करना है कि उसका रेजोल्यूशन क्या है। अब देखिए एक एच डी डिस्प्ले वाला आता है लैपटॉप, एक जो है फुल एच डी डिस्प्ले वाला जो लैपटॉप आता है, फिर उससे अच्छा होता है टू के, फिर उससे अच्छा होता है फोर के, यानी कि एच डी, एच डी से ऊपर फुल एच डी, फिर उससे ऊपर टू के, फिर उससे ऊपर फोर के। तो आपको चेक कर लेना है कि आपके लैपटॉप में जो है टू के डिस्प्ले है कि फोर के डिस्प्ले है कि एच डी डिस्प्ले है कि फुल एच डी डिस्प्ले है, ठीक है। तो इस चीज़ को जो है आपको चेक कर लेना चाहिए। तीसरा चीज़ है भैया रिफ्रेश रेट। जो गेमिंग करते हैं अपने लैपटॉप में वो जो है 120 हर्ट्ज़, 144 हर्ट्ज़ या इससे ज़्यादा हर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट वाले जो है लैपटॉप वाला जो है डिस्प्ले सेलेक्ट करते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप नॉर्मल काम करने के लिए जो है एक लैपटॉप ले रहे हैं तो आपको जो है 60 हर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट वाला जो है डिस्प्ले सेलेक्ट करना चाहिए। और साथ ही साथ जो है आपको ये भी देखना चाहिए कि क्या आपका लैपटॉप का डिस्प्ले वो आईपीएस डिस्प्ले है कि आईपीएस लेवल का डिस्प्ले है कि नॉर्मल डिस्प्ले है। तो ये सभी चीज़ें चेक करके जो है आपको यहाँ पे लैपटॉप का डिस्प्ले जो है देखना चाहिए, सेलेक्ट करना चाहिए। तो दोस्तों अब हम बात करने वाले हैं पांचवी चीज़ के बारे में। तो पांचवी चीज़ भैया ये है कि आपको जो है कंपेयर करना है। अब मान के चलिए एक वेबसाइट में जो है यही लैपटॉप बावन हज़ार की जगह पे उनचास हज़ार रुपये या चालीस हज़ार या पैंतालीस हज़ार रुपये में मिल रहा है, तो आपको जो उस वेबसाइट में जो है इसी लैपटॉप को ख़रीदना है। अगर मान के चलिए कि यही लैपटॉप जो है दूसरी कंपनी का लैपटॉप है और इसकी कीमत जो है बावन हज़ार की जगह पे तिरालीस हज़ार या पैंतालीस हज़ार में मिल रही है, तो आप उस कंपनी का जो है लैपटॉप ख़रीद सकते हैं। तो कुल मिलाकर यहाँ पे आपको करना क्या है कि आपको जो है कंपेयर करना है कि सबसे अच्छी चीज़ें जो है आपको किस लैपटॉप में जो है देखने को मिल रही है। आप एक वेबसाइट अमेज़ॉन हो गया, एक हो गया फ़्लिपकार्ट, तो ये दोनों ही वेबसाइट में जो है आपको छानबीन करनी पड़ेगी और पता लगाना पड़ेगा कि आपको जो है किस लैपटॉप में कौन सी अच्छी अच्छी चीज़ें मिल रही हैं और किस लैपटॉप की कीमत जो है काफ़ी अच्छी है। तो ये सभी चीज़ें जो है आपको कंपेयर करना पड़ेगा, तुलना करना पड़ेगा, फिर उसके बाद जो है आपको लैपटॉप लेना चाहिए। तो इस बात को भी जो है आपको ध्यान में रखकर अपने लैपटॉप को सेलेक्ट करना चाहिए। तो दोस्तों कुल मिलाकर अगर इन बातों को ध्यान में रखकर अगर अपना लैपटॉप सेलेक्ट करेंगे ना तो आप एक बेहतर लैपटॉप खरीद सकते हैं। तो इस वीडियो में केवल इतना ही था। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो जो आप सभी को अच्छी लगी होगी। पसंद आए तो लाइक करिएगा, कुछ भी कहना हो तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया दोस्तों, धन्यवाद, जय हिंद।